जटपट ओमलेट टोस्ट बैट ऑमलेट टोस्ट बनाने हैं चाह्ट जटपट ऑमलेट टोस्ट थोड़ी सबस्त हो चाहिए नई ठाट चाला यह 30 चाहिए जन्दी स्यक्षैश्ट और आज को slow कर लेते हैं और मैंने ग्लास का इस्तिमाल किया हैं जिसमें मैं थोड़ा सा प्यास डाल दूँगी और थोड़ा सा हरा मेर्ष डाल दूँगी इसमें मैं दो अंडे फोड के डालूँगी अधिर आप चाहें तो एक नंडि करही ऑते बिश्चर सकते हैं लेकिन मैंने 7 में वो ओनडि прमाइन चाही ओलों, थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे थोड़ा सा काली मिर्श डाल देंगे थोड़ा सा लैल मिष्ट डाला देंगे क्योंतikle से अच्छी तरीकी से फिट गया है ग्लास में बहुत ही अच्छी तरीकी से फिट जाता है ओमलेट के बेटर हमने फेट लिया है अब हम तवे पे पाइल डालेंगे और इसे हम चारो तरफ फैला देंगे दोस्तों बहुत ही जल्दी बनने वाला यह संडे का मॉर्निंग का नास्ता है तो आप इसी तरीकी से बनाए तो बहुत ही अच्छा बनेगा और टेश्टी भी बनेगा अब हम इसे तवे पे डाल देते हैं चारो तरफ फैला देंगे अब इसे हम धीमी धीमी आच में पकने देंगे जिससे हमारा जो आमलेट है बहुत ही अच्छा पक जाए जब तक वो आमलेट पक रहा है तब तक हम दूसरे आमलेट की तयारी करेंगे इसमें भी हर चीज हम मिक्स कर लेंगे जिस तरीकी से हमने पहले ओमलेट ने की ती अब एक तरफ से हमारा ओमलेट पक चुका है अब इसके उपर हम ब्रेट रख देंगे इस तरीके से क्योंकि आज को मीडियम रखना है जादा तीज आज नहीं रखनी है और इसे हम इस तरीके से कर देंगे ब्रेट में क्योंकि फ्लेवर जो है हमारा ओमलेट का ही आए तो टोस्ट खाने में और भी टेस्टी लगे तो दोस्तों यह पहुत ही जट पट रेसिपी है एक बार ध इस तरीके से हम पलट देंगे और इधर भी हमारी ब्रेट और ओमलेट पक चुका है इसे इस तरीके से हम ब्रेट के अंदर फोल्ड कर देंगे और ब्रेट को भी हम बड़े सभाल के ही करना है थोड़ा सा इस तरीके से चाहिए तो हमारा ओमलेट प्रेट टोस्ट बनके तै लेंगे तो सभी टोस्ट हमने बना दी हैं सारी टोस्ट गरम-गरम हैं तो कैसे लगा आज का मेरा मौर्णिंग करना सा कैसे पसंद आए तो लाइट करना नाबूले